Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार, मैं BUDDHASEN सिंह स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल स्टडी विद BUDDHASEN पर। एक नई नोटिफिकेशन के साथ आप लोगों को फिर से लेकर आए हैं बहुत ही बड़ी अपडेट जो आपके NHM MP को लेकर है। इसमें आपकी कितनी पोस्ट है, योग्यता क्या होगी, तो देख लेते हैं इसी वीडियो में सारी जानकारी। बस आप ज़्यादा से ज़्यादा तीन मिनट आप हमें दें, सारी जानकारी इसी वीडियो में हम आपको देंगे। आप फॉर्म जो है कहाँ से भर पाएंगे, लास्ट डेट इसकी क्या होगी। ये जो वैकेंसी है NHM MP CHO Bharti 2022 नोटिफिकेशन आपका निकाला गया है। अगर आप इच्छुक हैं इस भर्ती के लिए तो पूरा वीडियो जो है आप देखें। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि यह जानकारी और लोगों तक पहुंच सके और जो भी विद्यार्थी इच्छुक हों अपना फॉर्म अप्लाई कर सकें। नेशनल हेल्थ मिशन मध्य प्रदेश ने आयुष सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी, आयुर्वेद, होम्योपैथिक, ग्रीक और डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पर बम्पर भर्ती निकाली है। नोटिस के अनुसार सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी और डाटा एंट्री ऑपरेटर की तीन सौ पचासी वैकेंसी है। तो यहाँ आपको वैकेंसी का पता चल गया है कि कितनी वैकेंसी है और जो है पद का क्या-क्या नाम है, डाटा एंट्री ऑपरेटर, स्वास्थ्य अधिकारी, ये सभी आपके पद हैं। इस भर्ती के लिए आवेदन की आखिरी तारीख आपकी 30 अप्रैल 2022 है। तो यहाँ से आपको आखिरी तारीख भी पता चल गई है। उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन एमपी ऑनलाइन पर जाकर करना होगा। तो आपको जो है सीधे तौर पे कहा गया है कि आप जो है एमपी ऑनलाइन पोर्टल पर जाकर अपना आवेदन करें। इस भर्ती के लिए आवेदन जो है आवेदनकर्ता अधिकतम उम्र आपकी 40 साल तक आवेदन आप कर सकते हैं। अगर आपकी 40 साल तक उम्र है, आयु सीमा में आपको छूट भी दी जाएगी। आप नोटिफिकेशन को पूरा अच्छी तरीके से देख लीजिएगा। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए हमने आपको नोटिफिकेशन नहीं दिखाया है। इसमें जो आयु वर्ग के लोग होते हैं उन्हें छूट मिलती है, तो वो आप देख, दे, देख सकते हैं नोटिफिकेशन में। आरक्षित वर्ग के उम्मीदवारों को अधिकतम आयु सीमा में नियमानुसार छूट मिलेगी, जो हमने आपको कहा है उस पर आप देख सकते हैं, आप जिस भी कैटेगरी से आते हैं। देखिए, सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी 2022 वैकेंसी में आपके डिटेल से समझ लेते हैं। आपके जैसे आयुर्वेद है, इसका दो सौ छिहत्तर पद आपको मिलेगा। होम्योपैथी से अगर आप भर रहे हैं तो उनतालीस पद इसका है।
ग्रीक का भर रहे हैं तो आठ पद आपका इसका खाली है। डाटा एंट्री ऑपरेटर का बासठ पद है। शैक्षिक योग्यता देख लेते हैं किन किन पदों के लिए कौन सी शैक्षिक योग्यता आपको लगानी पड़ेगी। सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी उम्मीदवारों के पास B M S, B M S की डिग्री होनी चाहिए। तो अगर आप सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी का फॉर्म डाल रहे हैं तो आपके पास बीएमएस की डिग्री होनी चाहिए, साथ ही इंटर्नशिप भी पूरा किया होना चाहिए आपको। तो ये हो गया आपका सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी का। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए कंप्यूटर एप्लीकेशन या तो बीटेक कंप्यूटर साइंस में होना चाहिए या फिर आप B S, B S C A, B S C होना चाहिए। थोड़ा सा टाइपिंग में स्पीड है तो बी सी ए I T में बी एस सी होना चाहिए। तो बी सी ए या तो फिर आई टी में बी एस सी होना चाहिए या फिर किसी भी स्ट्रीम में बैचलर डिग्री और फिर डी सी ए या पी जी डी सी ए किया होना चाहिए। देखिए इसका मोटा हम आपको बताता, बता देते हैं, समझाते हैं थोड़ा सा मोटी मोटा ये बात क्या है। जैसे अगर आप डाटा एंट्री ऑपरेटर का फॉर्म भरना चाहते हैं तो अगर आपने बैचलर डिग्री यानी आपने स्नातक किया है और साथ में अगर आपने डीसीए किया है, समझिएगा, या तो डीसीए किया है या तो आपने पीजीडीसीए किया है, ज़्यादातर इसी कैटेगरी के लोग मिलेंगे, तो उन्हें ये समझना ज़रूरी था। तो अगर आपने बैचलर डिग्री किया है और साथ में पीडीसीए या तो डीसीए, पीजीडीसीए, दो में से एक कोई भी, ये जो आब्लिक लगाया गया है इनमें से एक चीज़ आपके पास होनी चाहिए। जैसे बैचलर डिग्री और साथ में या तो डीसीए हो या तो पीजीडीसीए हो, तो इनमें से आपको लगाना है। तो कई चीज़ें यहाँ आपकी सम्मिलित की गई हैं। बीसीए को किया गया है, आईटी में बीएससी होनी चाहिए, ये भी सम्मिलित किया गया है। बीटेक कंप्यूटर साइंस को सम्मिलित किया गया है। तो इस तरह तमाम जो डिग्रियां हैं उनको सम्मिलित किया गया है। तो इस विस्तृत जानकारी में बस इतना ही। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, उसका पूरा समाधान किया जाएगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो आपको वीडियो को लाइक करना है और साथ में शेयर करना है। मिलेंगे नेक्स्ट अगले वीडियो में। Thank you for watching.